एक ऐसा राजा जिसने अपनी अयाशी के लिए 20 महिला सोलजर को रखा हुआ है, जिनके साथ हर रोज अपनी रातें रंगीन करता है। यह इकलोता ऐसा राजा है, जिसने अपनी रईसी से दुबई के शेखों के पसीने छोड़ाए हुए है, जो कि वो अपने पैसे इस तरह से खर्च करता है। यह तरीके आपको हैरान कर देंगे। जब उसका मन करता है तो वह अपनी महिला सोलजर्स पर करोडो डालर उड़ा देता है, तो कभी अपने पिता के मरने पर उनकी लाश को ले जाने के लिए सोने का रत बनवा देता है। लेकिन सोचिए कि यह जिस देश का राजा है, आज उसकी आउकात बस इतनी सी है कि उसका पूरा देश सिर्फ अपने स्पेशल मसाज के अलावा और किसी भी चीज की वजह से फेमस नहीं है। इस राजा ने अपने अयाशी के लिए 20 ऐसी महिला सोलजर रखी हुई है जिनके साथ ये हर रोज गंदा काम करते हैं। और इसकी सबसे बड़ी कमजोरी। खूबसूरत लड़कियां और ओरतें जिन्हें जब चाहे खरीच सकता है। इस वजह से इस राजा को अयाश और रंगीन मिजाजी भी कहते हैं। कबीर के टाइम पर ये अपनी चार पतनी, कई नौकर और नौकरानी के साथ जर्मनी के फाइव स्टार होटल में डेरा जमाए हुए हैं। इनकी संपत्ती की बात करें तो इनकी कुल दो लाख करोड रुपए से अधिक की संपत्ती बताई जाती है। और ये रिपोर्ट साल 2018 की गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की है। आपको बता दें कि इसमें अर्मों रुपए का शाही महल, 20 से भी अधिक निजी हवाई जहाज, तरह तरह की महेंगी गाडियों का कलेक्शन, हीरे जवाहरात और तमाम तरह की संपत्तियां शामिल है। लेकिन मज़े की बात ये है कि इसे कोई नहीं जानता। इनके पास 546 कैरेट का एक ब्राउन डाइमंड भी है। ये दुनिया का सबसे बड़ा डाइमंड है। इसकी कीमत की बात करें तो ये 12 मिलियन डालर यानी 93 करोड के करीब है और उनकी कुल संपत्ति का 9 बिलियन अमरीकी डालर स्टॉक मार्केट में। पैसों से जुड़ी एक और बात जो शायद आपको हैरान कर दे। दरसल इन्होंने अपने पिता भूमी बोल के अंतिम संसकार पर 10-20 करोड नहीं बलकि 600 करोड के करीब खर्च किये थे। उनके शव को सोने से बने रत पर रख कर शमशान घाट तक ले जाया गया था। वे कई बार तो Why Do We Need King काफी ट्रेंड किया था। लोग उसका विरोध इसलिए भी करते थे क्योंकि वह जनता से ज्यादा अपनी प्रेमिकाओं का खयाल रखता था। अगर इस राजा की परसनल लाइफ की बात करें तो इन्होंने कुल चार शादियां की। शुरू के तीन के लिए जेल में डाल दिया था। कारण बस एक छोटी सी अनबन थी। थाइलेंड के राजा ने अपनी पतनी को एक साल जेल में रखने के बाद वापस छोड़ दिया। राजा ने कबीर के दौरान जर्मनी में एक होटल का चौथा फ्लोर बुक कराया था। इस फ्लोर पर उसकी एक गर्लफरेंड के साथ शॉपिंग करते हुए देखा गया था। उस वक्त भी राजा ने क्रॉप टॉप और जीन्स ही पहन रखा था। मीडिया में इन खबरों के फैलने के बाद भी राजा की पतनियों ने अपने पती को तलाक नहीं दिया। उसके उलट उनकी प